एक दिन गौतम बुद्ध अपने सिस्यों की साथ एकदम सांत बैठे हुए थे उन्हें इस प्रकार बैठे हुए देखकर सिस्य चंतित हुए कि कहीं वह अस्वस्थ तो नहीं हो गए एक सिस्य ने उनसे पूछा कि आज वह मौन क्यों बैठे हैं? क्या सिस्यों से कोई गलती हो गई है? इसी बीच एक अनसिस्य ने पूछा कि क्या वह अस्वस्थ हैं? पर बुद्ध मौन रहे तब ही कुछ दूर खड़ा व्यक्ति जोर से चिलाया आज मुझे सभा में बैठने की अनमती क्यों नहीं दी गई है? बुद्ध आखें बंद करके ध्यान मगन हो गई वह देखती फिर से चिलाया मुझे प्रवेश की अनमती क्यों नहीं मिली? इसी बीच एक उदार सिस्य ने उसका पक्छ लेते हुई कहा कि उसे सभा में आने की अनमती प्रदान की जाए बुद्ध ने आखें खोली और बोले नहीं वह अचूत है उसे आग्या नहीं दी जा सकती यह सुंकर सिस्यों को बड़ा आश्चरे हुगा बुद्ध उनके मन का भाव समझ गए और बोले हाँ वह अचूत है इस पर कई सिस्य बोले हमारे आश्रम में जात पात का कोई अगरता भंग होती है क्रोधी ब्यक्ति प्रायम मानसिक हिंसा कर बैठता है इसलिए जब तक वह ग्रोध में रहता है तब तक अचूत होता है इसलिए उसे कुछ समय एकांथ में खड़े रहना चाहिए क्रोधित से सिभी बुद्ध की बातें सुन नहा था पश्चताप की अल्गी में तब कर वह समच चुका था कि अहिंसा ही मनिश का महान करतप वे वापरम धर्म है वह बुद्ध के चरणों में गिरपड़ा और कभी ग्रोध ना करने का प्रण दिया तो ये क्रोध के कारण व्यक्ति अनर्थ कर वैठता है और पश्चताप उसे बादमन होता है जिसका कोई लाव नहीं मिलता है इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए असल मायने में क्रोधित व्यक्ति अच्छूत हो जाता है और उसे अकेला छोड़ देना चाहिए क्रोध करने से तन मन और धन तीनों की हानी होती है क्रोध से ज़्यादा हान का रब कोई और बस्तु नहीं है नमो पुद्धाय